अगर आप यंग रहना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स लेने हैं।
एजिंग और Anti-aging की दुनिया के अंदर में अगर कोई सबसे पुराना आइडिया एग्जिस्ट करता है तो वो यही है, एंटीऑक्सीडेंट वाला।
कि स्किन में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस जितना ज़्यादा फील होगा उतना ज़्यादा बूढ़ी स्किन जो है वो इजीली दिखेगी।
एजिंग और Anti-aging को लेकर के साइंटिफिक रिसर्च की क्या टाइमलाइन बनती है उसको जरा देखते हैं। 50 से 60 के दशक में ये आइडिया पहली बार आया कि किस तरीके से फ्री रेडिकल जो है आपके शरीर के डीएनए को नुकसान पहुंचा सकते हैं और उसकी वजह से आपकी एजिंग होगी। इससे बचने के लिए आपको एंटीऑक्सीडेंट खाने के लिए बोला गया। समय आगे बढ़ा, हमारे लाइनस पॉलिंग जिनको दो नोबेल प्राइज मिले हैं, उन्होंने गलत चीज प्रचार किया, जो इस बात को भी प्रूफ करता है कि दो नोबेल प्राइज जीतने के बाद भी गलत बात प्रोपेगेट कर सकता है साइंटिस्ट। उन्होंने ये गलत बात प्रोपेगेट की कि अगर तुम विटामिन सी जो कि एंटीऑक्सीडेंट है उसको पागलों की तरह खाओगे तो तुम्हारे जुकाम से लेकर के तुम्हारा कैंसर तक सब सही हो जाएगा। कमेंट में बताना, तुमने सुना है ना विटामिन सी से जुकाम सही होता है। 1990 के टाइम में एक काम हुआ, एलिजाबेथ ब्लैकबर्न और भी लोगों ने किया, लेकिन एलिजाबेथ ब्लैकबर्न को 2009 का नोबेल प्राइज मिला था इसी चीज़ के लिए कि उन्होंने बताया कि किस तरीके से एजिंग का जो रिलेशन है वो क्रोमोसोम की हाइट, उसकी लेंथ से, उसकी टीलोमियर और टीलोमरेज से उसका लिंक जो है वो निकल करके आ रहा है। एजिंग के आइडिया को और समझने के लिए 2012 का नोबेल प्राइज मिला यामानाका को, यामानाका फैक्टर्स, जो कि चार ऐसे फैक्टर हैं जो सेल के अंदर में अगर बना दिए जाएं तो सेल वापस से उसी अवस्था में चली जाती है जहां से उसने शुरुआत की थी, एक तरीके से डी एजिंग ऑफ the cell. आज जो हम स्ट्रॉन्गेस्ट रिलेशनशिप देख पा रहे हैं एजिंग डी एजिंग का, वो एपिजेनेटिक्स से आ रहा है और इन टॉपिक्स पर डिटेल डिस्कशन मिलेगा यूट्यूब पर bioshala 1 bioshala 2 पे। बेसिक टाइमलाइन आपने देख ही लिए। उन्नीस सौ छप्पन के अंदर में वैसे तो ये आइडिया और भी ज़्यादा पुराना जाता है, लेकिन हम बात कर रहे हैं कि पॉपुलराइजेशन ऑफ it, और कम से कम अगर हम डेट को, क्योंकि इक्का दुक्का मिल ही जाएंगे आपको, 1920 के अंदर में भी ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से रिलेटेड के पेपर आपको मिल जाएंगे, लेकिन हम बात कर रहे हैं स्पेसिफिकली यहाँ पर जब ये पूरा का पूरा टाइमलाइन स्मूथ बन जाए कि 1956 के अंदर में डेनहम हेरमैन, ये साइंटिस्ट का नाम है, जिन्होंने कि फ्री रेडिकल जो मेटाबॉलिज्म के दौरान आपके बनते हैं वो किस तरीके से आपके ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस वगैरह को कॉज कर सकते हैं। देखिए आसान भाषा में एजिंग एक बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। जिस तरीके से कुछ चीज़ें हमारी पकड़ में अभी धीरे-धीरे आएंगी, जो कि अभी उतनी अच्छे तरीके से आई नहीं है, हमने जो ओवरऑल इंसान की एज को अभी धीरे-धीरे बढ़ाया है उसके अंदर में कई हद तक, अम, उसकी जिस तरीके से हमने न्यूट्रिशन को बेहतर किया, अ, सबसे ज़्यादा जो हमने ह्यूमन की एज को बढ़वाने में जो हमें कारगर, अ, कामयाबी जो हासिल हुई है वो उसका सबसे बड़ा श्रेय जाता है वैक्सीनेशन को, कि किस तरीके से छोटे बच्चों को मरने से अगर आप बचा पाएँ, अ, और बाद में जिस मतलब ये एक पर्टिकुलर समाज के अंदर में अगर नंबर ऑफ डाइवोर्स, अ, बढ़ रहे हैं तो ये एक तरीके से एक ऐसे समाज में जिसमें कि पहले, अ, मतलब इंडिया एग्जांपल अगर लें तो इंडिया के समाज में अगर डाइवोर्स रेट बढ़ता हुआ नज़र आता है तो it's a good thing, ठीक है, क्योंकि हमेशा कंटेक्स्ट इंपॉर्टेंट होता है। अमेरिका के अंदर में शायद में अगर डिवोर्स रेट अभी एग्जिस्टिंग जो हो रहा था उससे भी अगर बढ़ने लगे तो हो सकता है वो कुछ बुरा संकेत दे रहा हो। तो केवल और केवल आइसोलेट करके चीज़ों को नहीं देखा जा सकता। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि इंडिया के अंदर में अब females are getting more independent, अगर उनके पास नौकरी है, पहले अगर ज़्यादातर औरतों के पास नौकरी नहीं हुआ करती थी तो, अ, अगर परेशानी हो रही है उन्हें उस पर्टिकुलर घर के अंदर में या उस पर्टिकुलर रिलेशनशिप के अंदर में, तो वो उनके पास ऑप्शन नहीं होता था कि वो छोड़ करके जा पाएँ।
और इंडिया के लोगों के अंदर में आपने ये देखा भी होगा कि लोग इस बात में क्रेडिट लेते हैं कि देखो मतलब इंडिया के अंदर में तो डिवोर्स होते ही नहीं है, लेकिन जो अब जो बढ़ते हुए डिवोर्स नज़र आ रहे हैं उसका जो इल्ज़ाम है वो इस बात पे डाल दिया जाता है कि भाई किस तरीके से हम पाश्चात्य संस्कृति से जो है वो उसको अपना रहे हैं और बताओ वहाँ पर भी डिवोर्स रेट ज़्यादा होता है। तो इंडिया में डिवोर्स रेट बढ़ना it's a good sign. दूसरा, किसी पर्टिकुलर समाज के अंदर में नंबर ऑफ रेप की जो कंप्लेंट्स आ रही हैं वो बढ़ना, कंटेक्स्ट को अगर ध्यान में दिया जाए तो अच्छा साइन है, क्योंकि इससे ये पता चल रहा है कि अब औरतों का जो विश्वास है या उस पर्टिकुलर पॉपुलेशन का जो विश्वास है वो जुडिशियल सिस्टम में या फिर हमारे पुलिस वाले के सिस्टम में और ज़्यादा पुख्ता होता जा रहा है, जिसकी वजह से अब वो नंबर ऑफ जो रेप के केसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। अगर कोई पर्टिकुलर जगह पर पहले से पुलिस और जुडिशियल सिस्टम मुस्तैद है, बढ़िया है, और वहाँ पर अगर number of reported cases rape के अंदर में बढ़ोतरी होती है तो वहाँ वो कंसर्न वाली चीज़ है, क्योंकि वहाँ पर आपका पहले से मुस्तैदी है और उसके बाद भी अगर number of rape, number of divorce बढ़ रहे हैं तो वो एक नेगेटिव चीज़ हो रही है समाज के अंदर में, उसकी तरफ इशारा करता है। लेकिन इंडिया के समाज में जहाँ पर, जहाँ पर पुलिस वाले ही आपको परेशान कर देंगे, जहाँ पर आपका जो वकील ही आपको परेशान कर देगा, जहाँ पर जो सिस्टम में ही इतना विश्वास नहीं है, वहाँ पर अगर आपको इस तरीके के केसेस अगर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं तो एक कंटेक्स्ट में ये बात अच्छी भी है। उसी तरीके से यहाँ पर जब हम बात कर रहे हैं कि जो, जो आइडिया है किसका, ह्यूमन के पूरा का पूरा कि किस तरीके से जो एजिंग और डी एजिंग का जो आइडिया है कि किस तरीके से हमने जो आदमी की, इंसान की जो ओवरऑल मौत का जो रेट है, डेथ रेट है, वो किस तरीके से कम कराया है, लोग ज़्यादा लंबा भी जी रहे हैं। लोगों को अक्सर एक मिसकंसेप्शन ये भी है कि जस्ट because कि हमने शुरुआत वाली मौतों को रोक दिया है कि पाँच साल से कम के बच्चों को हम बचा पा रहे हैं, उसकी वजह से एज जो है हमें लेंथेंड नज़र आती है, जो कि गलत बात है। नहीं, हमने एक्चुअल में उन लोगों की पॉपुलेशन को भी बहुत ज़्यादा बढ़ाया है जो अब साठ साठ के पार जो एक्चुअल में जी पाते हैं। लोगों को आपने बोलते हुए सुना होगा अक्सर कि अरे हमारे ज़माने में, अब पहले के ज़माने में जीते थे भैया सौ सौ के लोग आजकल के नहीं जीने वाले हैं। ये बिल्कुल <laughs> बिल्कुल गलत है। इसके लिए जो किताब है वो है, पहले मैं मतलब क्या है वो very very pessimistic about the condition of the world, but uh, there are a couple of books that helped me to recognize that we actually are living far better life as compared to our pre- predecessors. Uh, और अगर जिक्र किया जाए तो स्टीवन पिंकर की एनलाइटनमेंट नाउ और इससे जुड़ी हुई कई और किताबें जो इस बात का हवाला बहुत ही अच्छे डेटा के साथ देती हैं कि किस तरीके से आप जिस पर्टिकुलर समय में रह रहे हैं उसके अंदर में जो number of wars per unit time per per unit area और number of deaths per unit time per unit area, number of infectious diseases per unit time per unit area, ये बहुत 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 ज़्यादा हमने जो है कम कर ली हैं, तो which is a good thing. तो वापस से आते हैं अपने इस वाले पर्टिकुलर आइडिया पे कि उन्नीस सौ छप्पन के अंदर में आपका ये जो आइडिया है वो बहुत पहले से बनना शुरू हो गया था। और अगर कोई व्यक्ति एजिंग और डी एजिंग की अगर हम बात कर रहे हैं तो ये एक मल्टी वेरिएबल कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर में आपके माइटोकॉन्ड्रिया का एक अच्छा रोल आएगा, आपके जो सबसे पुराना आइडिया जो मैंने डिस्कस किया कि किस तरीके से लोग मानते थे कि भाई जब ऑक्सीजन जो आप ले रहे हैं वो शरीर के अंदर में जाकर के रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज़ बन जाती है। आसान भाषा के अंदर में आपके शरीर के अंदर में कोई ऐसा मॉलिक्यूल, वो कोई भी हो सकता है, ज़्यादातर आपको ऑक्सीजन वाले देखने के लिए मिलेंगे कि किस तरीके से किसी मॉलिक्यूल के ऊपर अगर एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ है या उसके पास इलेक्ट्रॉन की एक ऐसी डेफिशिएंसी है जिसकी वजह से इसकी रिएक्टिविटी बढ़ जा रही है, और रिएक्टिविटी बढ़ने की वजह से इसके ऊपर कोई लगाम लगाने वाला नहीं है कि किसी से भी जाकर के भिड़ जाएगा और वहाँ पर जाकर के कोई ऐसी रिएक्शन करवा देगा जो होनी नहीं चाहिए थी, और उसकी वजह से वो पर्टिकुलर चीज़ जहाँ पर अगर है जो कि पहले नहीं होनी चाहिए थी, उसकी वजह से आपका जो नॉर्मल फंक्शनिंग है, जो नॉर्मल मेटाबॉलिक रिएक्शन है सेल के अंदर में जो हो रही थी, उसमें खलल पड़ेगा और सेल के डेथ होने की संभावना बढ़ जाएगी। सेल की डेथ के अंदर में सेल या तो अगर देखेगी कि मेरे अंदर का माहौल बहुत बुरे तरीके से ब, ब, बदल रहा है और नेगेटिव साइड में बदल रहा है तो वो एपोप्टोसिस जिसको सेल सुसाइड बोलते हैं वो कर लेगी, या फिर अगर बहुत ज़्यादा इस तरीके की बाहर से ही बहुत ज़्यादा मतलब तोड़ फोड़ हो जाए तो सेल इंजरी से भी डेथ हो जाती है, जिसको नेक्रोसिस वगैरह की कैटेगरी में आप पैथोलॉजी के अंदर में पढ़ाया जाता है। इसके बाद जो अगला जो पूरा का पूरा समय था जो कि लाइनस पॉलिंग, जिनको कि दो नोबेल प्राइज़ मिले थे केमिस्ट्री के अंदर में और एक आपका नोबेल पीस प्राइज़, कि किस तरीके से उन्होंने इस बात की पैरवी की थी कि जो हम न्यूक्लियर बना रहे हैं चीज़ों को वो थोड़ा सा कम किया जाए, मतलब कि जो एक होड़ लग गई थी इस दुनिया के अंदर में, ओपेनहाइमर के अंदर में भी हमने इस कोर आइडिया को देखा कि किस तरीके से ओपेनहाइमर ने इस सेंट्रल आइडिया को बना देने के बाद कि एक बार अगर आपने न्यूक्लियर बम बना दिया और एक बार अगर आपने उसका इस्तेमाल कर लिया तो फिर एक ऐसी रेस शुरू हो जाएगी जो शायद पकड़ में ना आए। हम बहुत खुशकिस्मत हैं कि यूरोपियन यूनियन हो या मतलब कि आपने विश्व के लेवल पे आकर के थोड़ा सा बातचीत की और लोग अभी उतना जल्दी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, वरना जिस हिसाब से लोगों के पास न्यूक्लियर हथियार हैं, हम बहुत अच्छे तरीके से बहुत कम समय के अंदर में अपने आप को ख़त्म भी कर सकते हैं। तो यही ओपेनहाइमर के अंदर में दिखाया भी गया था कि किस तरीके से ओपेनहाइमर ने अपने समय के सबसे ख़तरनाक साइंटिस्ट अल्बर्ट आइंस्टीन को मैनहट्टन प्रोजेक्ट के अंदर में शुमार भी नहीं किया था। और अब वो खैर मूवी का डिस्कशन कभी किसी और ज़ोर करेंगे, बट लाइनस पॉलिंग को दो नोबेल प्राइज़ मिले, एक केमिस्ट्री के अंदर में और एक आपका नोबेल पीस प्राइज़ मिला था। इन्होंने ऐसा नहीं है कि बायोलॉजी के अंदर में इन्होंने हाथ नहीं आजमाया, बहुत बेहतरीन बेहतरीन पेपर लिखे, हीमोग्लोबिन के ऊपर में इनके बहुत अच्छे अच्छे पेपर हैं। वहाँ से लेकर के जो आइडिया है लाइनस पॉलिंग का कि उन्होंने जब ये बात शुरू की तो ये आइडिया धीरे धीरे इतना ज़्यादा वर्ल्ड के अंदर में पॉपुलराइज कराया कि उन्होंने किताब भी लिखी विटामिन सी के ऊपर कि भाई विटामिन सी अगर तुमने ले लिया तो ज़ुकाम से लेकर के कैंसर तक आपकी जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो जाएंगी। अपनी बीवी को भी वो बहुत बहुत ज़्यादा अमाउंट के अंदर में, ग्राम ग्राम के अंदर में पर डे के अंदर में वो दे दे दिया करते थे, विटामिन सी दे दिया करते थे। लेकिन आपको देखना पड़ेगा, देखिए अगर मैं ये बात भी कह रहा हूँ कि एंटीऑक्सीडेंट आप खा लो, लेकिन आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि कोई भी डायरेक्ट रिलेशनशिप में तो चीज़ें हैं नहीं कि अगर आपने थोड़ा ज़्यादा खाया विटामिन सी तो पाँच फ़ायदा होगा, आपने और खाया तो आपको दस फ़ायदा होगा, और खाया तो बीस फ़ायदा होगा, और खाया तो पचास फ़ायदा होगा। ये कोई लीनियर रिलेशनशिप नहीं है कि आप जितना ज़्यादा विटामिन सी बढ़ाते चले जाएंगे खाना, उतना आपका शरीर स्वास्थ्य या उतना बेहतरीन होता चला जाएगा। It is always contextual, या हमेशा ग्राफ बनेगा इस तरीके से बनेगा। क्या होगा उसके अंदर में कि मान लीजिए कि आपके शरीर को काम करने के लिए आ, कुछ फ्री रेडिकल्स की ज़रूरत भी पड़ती है। जैसे कि आपके शरीर के अंदर में अगर किसी पर्टिकुलर बैक्टीरिया ने अटैक किया है तो उस पर्टिकुलर बैक्टीरिया को मारने के लिए भी हम रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज़ या फ्री रेडिकल्स वगैरह का इस्तेमाल करते हैं। अपने शरीर के अंदर में अगर आपके कोई कैंसर सेल जन्म ले रही है तो उस कैंसर सेल को मारने के लिए भी हम उस तरीके के फ्री रेडिकल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने शरीर के अंदर में कुछ ज़्यादा ही विटामिन सी ले लिया तो आपके शरीर के अंदर में इस तरीके के जो इंसिडेंसेस हो रहे थे जिसके अंदर में आप कैंसर सेल को मार सकते थे या फिर ऐसे इंसिडेंसेस जिसके अंदर में आप बैक्टीरिया इन्फेक्शन को ख़त्म कर सकते थे, वो दोनों ही की जो काबिलियत है, जो कैपेबिलिटी है, उसके अंदर में कमी पेश आएगी। और जिसकी वजह से जो लाइनस पॉलिंग है उनकी वाइफ को भी जो इंटेस्टाइनल शायद कैंसर तो हुआ था, मोस्ट प्रोबेबली इंटेस्टाइनल कैंसर हुआ था, क्योंकि जो रिसर्च चली थी वो इससे रिलेटेड थी कि उन्होंने और लोगों को भी हायर किया कि ये देखने के लिए कि विटामिन सी से क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं, चलो चूहों पे टेस्ट करते हैं, चलो इन पे टेस्ट करते हैं। जब चूहों पे बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा अमाउंट के साथ में विटामिन सी वगैरह उनको दिया गया तो उनके अंदर में कैंसर, मतलब कि वो जिनको ज़्यादा विटामिन सी दिया गया उन चूहों के अंदर में कैंसर का जो रेट है वो इंक्रीज होता हुआ नजर आया। तो उन्होंने जो जिस जिस व्यक्ति को हायर किया था लाइनस पॉलिंग ने, उस व्यक्ति ने बोला कि भाई साहब आप खाना बंद कर दो, अपनी बीवी को खिलाना बंद कर दो, लेकिन उन्होंने नहीं किया और जो उनकी बीवी तक को जो डेथ है वो कैंसर से हुई थी। तो जस्ट because कि किसी व्यक्ति को दो दो नोबेल प्राइज़ मिल चुके हैं, जस्ट not mean कि उसके मुंह से निकली हुई हर बात सच होगी। इसके बाद हम 1990 के दशक में जो अगली सेट ऑफ डिस्कवरीज हैं वो एलिजाबेथ ब्लैकबर्न से रिलेटेड है, क्योंकि नाम फिर रेट्रोस्पेक्टिवली पॉपुलर हो जाते हैं। ऐसा नहीं है कि एलिजाबेथ ब्लैकबर्न एलिजाबेथ ब्लैकबर्न ही इस आइडिया टीलोमियर और टीलोमेरेज के ऊपर काम कर रही थी, बट क्योंकि 2009 का प्राइस इन तीन व्यक्तियों को मिला था जिसमें से मेन थी एलिजाबेथ ब्लैकबर्न, तो वो चीज़ें याद रह जाती हैं और वो किताबों के अंदर में और मेरे ज़रिए <laughs> मगर मैं कम्युनिकेट कर रहा हूँ तो मुझे अगर एलिजाबेथ ब्लैकबर्न क्योंकि नोबेल प्राइज़ की वजह से थोड़ा सा ज़्यादा याद है या उनकी किताब मैंने पढ़ी है, तो वो जो थोड़ा बायसनेस हो जाती है तो उन लोगों का जिक्र कंपैरेटिवली ज़्यादा होने लग जाता है। 1990 के अंदर में उनकी जो पूरी डिस्कवरी थी कि इस तरीके से थी कि किस तरीके से जैसे जैसे सेल नंबर ऑफ डिवीजन्स लेती चली जाती है, जो जो आपका क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम के जो टीलोमियर होते हैं, टीलोमियर क्या है कि आपके शरीर के अंदर में जो भी डीएनए है वो धागों के रूप में मौजूद होता है। आपको तेईस धागे मिलते हैं अपने मम्मी से और तेईस धागे मिलते हैं अपने पापा से, और ये धागे आपके शरीर के हर एक सेल के अंदर में मौजूद हैं। इन धागों की जो लेंथ है वो जैसे ही आपकी सेल डिवाइड होने लग रही है, तो अगर आपको यहाँ पर होली का रंग लगा, होली के रंग लगने के बाद सेल जो है डिवाइड करती है और आपके छः दस दिन के अंदर में वो जगह सही हो जाती है, क्योंकि सेल डिवाइड की, नीचे की सेल ऊपर की तरफ आई और ऊपर की सेल झड़ गई। तो जो कॉन्स्टेंटली जो डिवाइड चल रहा है वो डिवीजन के दौरान आपका जो सेल है का सेल के अंदर में जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर में जो डीएनए है, डीएनए के जो दोनों किनारे हैं वो थोड़ा थोड़ा छोटे छोटे होते चले जाते हैं। अब अब ये वाइसे वर्षा वाली प्रॉब्लम आ जाती है कि किस तरीके से कि एजिंग की को, कोई ऐसी वजह है जिसकी वजह से टीलोमेयर छोटा हो रहा है और उसकी वजह से एजिंग हो रही है, या एजिंग कोई एक इंडिपेंडेंट कॉन्सेप्ट है जिस जो कि जिसका कि आउटकम छोटा क्रोमोसोम का छोटा होता हुआ होना इस फॉर्म में नज़र आ रहा है, तो पता नहीं है कि, कि क्या हुआ। बिल्कुल मतलब कि लूप वाली सिचुएशन से बन जाती है कि जिस तरीके से आ, कोई अगर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में बारिश बहुत ज़्यादा होती है, बारिश बहुत ज़्यादा होती है तो पेड़ पौधे बहुत ज़्यादा होते हैं, पेड़ पौधे बहुत ज़्यादा होते हैं तो ट्रांसपिरेशन बहुत ज़्यादा होता है, ट्रांसपिरेशन बहुत ज़्यादा होता है तो बादल बहुत बनते हैं, और बादल बहुत बनते हैं तो बारिश बहुत होती है। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है वो पॉजिटिव फीडबैक लूप में फंस जाता है इस तरीके से। उस तरीके से we are yet to know कि किस तरीके से, क्योंकि मल्टी वेरिएबल प्रॉब्लम है, we are yet to discover के आखिर में कौन से वो फैक्टर्स हैं जो सबसे ज़्यादा डोमिनेंट हैं इसको समझने के लिए। 2012 के अंदर में यामानाका फैक्टर जो कि वन ऑफ the most मतलब सबसे ज़्यादा मतलब नोबेल प्राइसेस के अंदर में भी अगर कोई टॉप्स पे डिस्कवरीज आया आएंगी इतिहास के अंदर में, तो उसके अंदर में यामानाका फैक्टर जो है वो आपके वन ऑफ द टॉप पे होगी। भाई शरीर के अंदर में कुछ इस तरीके के फैक्टर्स बनते हैं, इस तरीके के मॉलिक्यूल्स बनते हैं जो कि अगर बन जाएं तो डज not matter कि किस सेल की मैं बात कर रहा हूँ, मैं अपने न्यूरॉन की बात कर रहा हूँ और न्यूरॉन को मैं कन्वर्ट कर दूंगा किसके अंदर में, वापस से वो आपका D differentiation is the term जो कि कक्षा ग्यारहवीं के अंदर में आपको पढ़ा दी जाती है कि किस तरीके से एक डिफरेंशिएटेड सेल है वो वापस से आपका तब्दील हो जाएगी स्टेम सेल के अंदर में, वो स्टेम सेल से फिर दोबारा से रीडिफरेंशिएट हो करके कन्वर्ट हो जाएगी किसके अंदर में, किसी भी पर्टिकुलर सेल के अंदर में वो कन्वर्ट हो सकती है। और कितने सारे ऑर्गेनिजम्स हैं जिनके ऊपर रिसर्च इसी बेसिस पे चलती है कि वो मल्टी सेलुलर होने के बावजूद इवोल्यूशनर मतलब कि मछलियाँ मतलब जेब्रा फिश या आपके प्लेनेरिया हो या आपका जितने भी एम्फीबियंस हैं कई सारे जिनके अंदर में ये काबिलियत मौजूद है कि एक्सोटोल हो या फिर जिनके लिम्स अगर काट दिए जाएँ तो लिम्स अगर दोबारा से आ जाते हैं तो उसके अंदर में आपके ये पर्टिकुलर फैक्टर्स बहुत ज़्यादा मददगार साबित होते हैं। यामानाका फैक्टर के बाद जो आज की तारीख में जो लेटेस्ट रिसर्च चल रही है वो किस तरीके से चल रही हैं एपिजेनेटिक्स के ऊपर में, एपिजेनेटिक्स के लिहाज से जो हमारे चाहे वो हिस्टोन प्रोटीन्स की बात कर लूँ मैं कि हिस्टोन प्रोटीन्स के ऊपर आपका मिथाइलेशन और एसिटाइलेशन वगैरह हो रहा है, चाहे तो मैं डीएनए के ऊपर मिथाइलेशन और एसिटाइलेशन की बात कर लूँ, तो किस तरीके से जैसे ही आपका सेल के ऊपर कोई पर्टिकुलर स्ट्रेस आती है तो वो सेल का जो डीएनए है वो अलग पर्टिकुलर तरीके के जीन्स खोलता है। मतलब कि आसान भाषा में कि भाई देखिए इस तरीके से है कि इतिहास के अंदर में जो किताब है, मैं किताब का जो जिक्र हवाला दे रहा हूँ वो है डेविड सिंक्लेयर की लाइफ स्पैन, और उसके अंदर में ये पर्टिकुलर आइडिया आइडिया सबसे पहले चैप्टर के अंदर में भी डिस्कस किया गया है कि किस तरीके से इतिहास के अंदर में किसी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के पास मोटा माटी अगर देखा जाए तो दो तरीके के पाथवे होते हैं। एक पाथवे वो है जिसमें कि आप ये देखते हैं कि अगर मौसम सही है, माहौल सही है, सब कुछ बेहतरीन खाना वाना अवेलेबल है, तो चलिए फटाफट से पागलों की तरह रिप्रोड्यूस किया जाए।
ऐसे मौसम के अंदर में आप व्यक्ति खुद के ऊपर रिपेयरिंग के ऊपर उतना ध्यान नहीं देता है, लेकिन जैसे ही स्ट्रेस कंडीशंस आती हैं, स्ट्रेस कंडीशंस के अंदर में आपका अब वो हीट की स्ट्रेस, खाने का डिप्रिवेशन की स्ट्रेस, ऑक्सीजन की स्ट्रेस, अलग अलग तरीके के स्ट्रेस हैं। जैसे ही सेल को ये पता चलता है कि स्ट्रेस का माहौल आ गया, उस उस समय पर आपका रिप्रोडक्टिव जो आइडियाज़ हैं उसको कोलैप्स करके आप किसके अंदर में चले जाते हैं, रिपेयरिंग के अंदर में चले जाते हैं। और वहाँ से ये पर्टिकुलर आइडिया जो है जन्म ले रहा है कि किस तरीके से आज की तारीख में अगर आप देख रहे हैं तो किस तरीके से आप अपनी बॉडी को स्ट्रेस देते हैं so that it can undergo, it can start और अंडरगो इट्स रिपेयरिंग मैकेनिज्म कि किस तरीके से अगर HIIT high intensity interval training की बात करें कि आप बॉडी को फिजिकल स्ट्रेस दे रहे हैं, आ, आ, आपका चाहे इंटरमिटेंट फास्टिंग हो कि किस तरीके से आप बॉडी को खाना न दे करके बॉडी को ये बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई साहब ऐसा है कि अपना जो रिपेयरिंग वाला जो फंक्शन है वो ज़रा शुरू करो, उससे आपका तीसरा कि किस तरीके से आप अपनी बॉडी को हॉट शावर, सोना वगैरह का जो केसेस आजकल चल रहे हैं कि आप बॉडी को हॉट शॉक देने की कोशिश करते हैं या फिर आपको कोल्ड शावर के जो कोल्ड शॉक हैं वो आपको अपनी बॉडी को देने की कोशिश करते हैं। तो इन सभी के दौरान आप अपनी बॉडी को शॉक देने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे आप बॉडी को कम्युनिकेट करवाना चाहते हैं कि भैया स्ट्रेस की कंडीशन है, थोड़ा सा रिपेयरिंग विपेयरिंग करो। और रिपेयरिंग के दौरान ये चीज़ दोबारा से सही की जाती है कि बॉडी के अंदर में कुछ इस तरीके के प्रोटीन जिसके अंदर में सर्टुइन्स हैं और या फिर ए एम पी के पाथवे या एमटॉर पाथवे, इन पाथवे, ये तीन मेन पाथवे हैं एक्चुअली, और इनके ज़रिए बॉडी को ये सलाह दी जाती है। बॉडी के अंदर में नेचुरली ये पर्टिकुलर कंपाउंड्स बनते हैं और ये कंपाउंड्स आपके वापस से जाकर के रिपेयरिंग पे लग जाते हैं और दोबारा से एपिजेनेटिक जो मार्कर्स हैं जो आपकी एक्चुअल में आपकी आज की तारीख में एपिजेनेटिक मार्कर्स को देख करके भी ये बताया जा सकता है कि आप जो है वो कि आपकी एक्चुअल में एज क्या है, आपकी बायोलॉजिकल एज क्या है। आपने देखा होगा कई लोगों को कि जो 25-26 के होते हैं और 35 के लग रहे होते हैं और 35 के होते हैं और 25-26 के लग रहे होते हैं। तो किस तरीके से एक तो आपका इसका हर चीज़ का एक जेनेटिक कंपोनेंट तो होता ही है, लेकिन हम बात कर रहे हैं कि आप वो जेनेटिक कंपोनेंट आपके हाथ में नहीं है, लेकिन जो चीज़ आपके हाथ में है उन चीज़ों को लेकर के क्या बदलाव किया जा सकता है और उनके ज़रिए आप अपनी एज को कितना ज़्यादा नीचे की तरफ खींच करके लेकर के आ सकते हैं। उसके अंदर में आजकल मतलब इसके ड्रग्स जो हैं वो इस वक्त क्लिनिकल ट्रायल में हैं <laughs> जो कि आपके डी एजिंग के प्रोसेस के लिए ज़िम्मेदार हैं, क्योंकि क्लिनिकल ट्रायल्स बहुत लंबा प्रोसेस होता है, लेकिन ये अपने आप में कितनी बड़ी बात है कि things are under trial right now. तो ओके फाइन, I hope कि 15-17 मिनट हो चुके हैं, तो this has to be enough. I don't think कि यहाँ तक भी <laughs> लोग पहुँचे होंगे, बट uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।